उसने सुझाया नहीं कि तरीका क्या है, सिर्फ ये बोला है कि उसकी बात को भी सुना जाना चाहिए। जो ये पांच जज की बेंच थी जिसमें से तीन और दो इनकी बात मानी गई, इनकी नहीं सुनी गई, तो कह रहा है इसकी भी बात सुनिए, बहस करिए और इसकी चीज़ों को भी कुछ ये आप कंसीडर करिए। तो सवाल यह है कि ये प्रक्रम कितने साल चलेगा? यही एक काम है सुप्रीम कोर्ट के पास। तो ये न्यायोचित नहीं है, इसको जो है वो कहना कि is judicial majority majoritarianism justified. भाई तो सवाल यह है कि कैसे चीज़ें चलेगी। अगर पांच लोग हैं, सात लोग हैं और पांचों लोग एक साथ इकट्ठे होकर के भी मत एक नहीं हो सकता, तो तरीका क्या है? तरीका तो वही है, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा प्लस वन हो उसी की बात मान ली जाए, नहीं तो, तो कभी हरि अनंत हरि कथा अनंता, तो फिर तो ये कथा कभी ख़त्म ही नहीं होगी ना। तो खैर ये किसी ने कोई सुप्रीम कोर्ट से कहा कि भाई judicial Majoritarianism जस्टिफाइड है, न्यायोचित है, और इसमें डीमोनेटाइजेशन का क्या प्रभाव पड़ा, वो सही था या गलत था, इस पे किसी ने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाली, निर्णय आया कि वो सही था। पहली बात तो मुझे ये नहीं समझ में आती कि उसकी ज़रूरत क्या थी, क्या गेन होगा। जो एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट तो करने में आप चुनौतियां का सामना कर रहे हैं, तो इतना एनालिसिस करने से फ़ायदा क्या है? मुझे नहीं लगता। ऐसे तो फिर हर एग्जीक्यूटिव डिसीजन का आप एनालिसिस और उसका छिद्रान्वेषण करते रहिए, तो तो हरि अनंत हरि कथा अनंत कुछ मिलना ही नहीं है। अरे भाई दुनिया में प्रायोरिटी क्या है, देश की प्रायोरिटी क्या है, उस पर जाइए ना। इन सब कामों में आप समय क्यों बर्बाद करते हैं? इससे इससे ज़्यादा वैल्यूएबल काम है और सारे, जो सबका साथ सबका विकास, इंक्लूसिव ग्रोथ, फाइनेंशियल इंक्लूजन, गरीबी कैसे मिटेगी, भ्रष्टाचार से क्या कैसे मुकाबला होगा, टैक्सेशन कैसे बढ़ेगा देश में, बिजली पानी स्वास्थ्य शिक्षा की समस्या कैसे सॉर्ट आउट होगी, बेरोजगारी कैसे ख़त्म होगी। हाँ, ये सब मुद्दे ज्वलंत हैं। देश में आठ करोड़ लोग अभी भी एक टाइम का खाना नहीं खा रहे हैं, वो सब नहीं दिखाई पड़ता आपको। आपको यही सब चीज़ें दिखाई पड़ती है कि सरकार ने डिमोनेटाइजेशन जो 2016 में किया था वो जस्टिफाइड कैसे हो कर कह दिया मेजोरिटी ऑफ सुप्रीम कोर्ट ने। कितना निरर्थक बहस है, कितना मीनिंगलेस बहस है। ये मीनिंगलेस बहस निरर्थक बहस मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देश में बहुत सारी समस्याएं हैं जो हमने बताया, आप उस पर ध्यान दीजिए ना भाई। आप क्या फालतू के काम लेके बैठ गए।
क्यों? तो क्वेश्चन बनेगा कि देश में प्राथमिकताओं के क्रम में समस्याओं का विश्लेषण करिए। तो <laughs> आप उस प्राथमिकताओं के क्रम में ये judicial Majoritarianism की बात करिएगा ना तो उठा के फेंक देगा कॉपी बाहर। अरे भाई इतनी सारी समस्या जो हमने बोली वो जरूरी है। लोग भूखे मर रहे हैं, एक टाइम का खाना खा रहे हैं, शिक्षा स्वास्थ्य की हालत खराब है, इतना परसेंट लोग बीपीएल में हैं, हैं? इतनी सारी चैलेंजिंग टॉपिक्स है जिसको आप देख सकते हैं, कवर कर सकते हैं, वो नहीं दिखाई पड़ता है। और समय बर्बाद करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास चले जाते हैं लोग। अब वो भी कोर्ट है, क्या करे बेचारा, सुनेगा। और दूसरी बात कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजेज के बारे में, उसके निर्णय के बारे में आपको विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, तो खुद दिन भर आप बहस करते रहते हैं चौक चौराहे पे, अरे वो गलत किया सुप्रीम कोर्ट ने तो फलनमा जज तो ऐसा है, तो फिर ही क्या मौलिक अधिकार मिला है, <laughs> उसका सदुपयोग दुरुपयोग लोग करते रहते हैं। तो इसीलिए प्राथमिकताओं के क्रम में इस इशू का, इस मामले का प्रायोरिटी बहुत नीचे है, बॉटम है, उसका नंबर ही नहीं आना चाहिए। खैर एनीवे, अब ये चीज़ चूंकि है तो उस पर डिस्कस करेंगे, लेकिन इस पर क्वेश्चन मैंने बनाया वो ध्यान रखिएगा कि देश में प्राथमिकताओं के क्रम में ऐसी विषय वस्तु को चुनना कहाँ तक न्यायोचित है। है तो judicial Majoritarianism का मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जजेज की संख्या बल के आधार पर किसी विषय से संबंधित निर्णय को सुनाना। तो उसमें पाँच, तीन, पाँच, सात, नौ ऐसे चलता है, ग्यारह, तेरह, तेरह से ऊपर अभी तक बना नहीं है। तो तीन में दो आदमी एक तरफ हो गया, एक आदमी एक तरफ हो गया, तो ये मेजोरिटी इसकी बात जो डिसीजन कह दोनों लोग मिलके कहना चाह रहे वो आ जाएगा। पाँच में वैसा ही है, तीन प्लस दो, तीन जो कहेंगे वो वो बात मानी जाएगी। तो ये कह रहा है कि ये जस्टिफाइड है क्या? अरे भाई तो दूसरा क्या तरीका है तुम ही बता दो ना। इस पूरे आर्टिकल में उसने सुझाया नहीं कि तरीका क्या है, सिर्फ ये बोला है कि उसकी बात को भी सुना जाना चाहिए। जो ये पांच जज की बेंच थी जिसमें से तीन और दो इनकी बात मानी गई, इनकी नहीं सुनेगी, तो कह रहा है इसकी भी बात सुनिए, बहस करिए और इसकी चीज़ों को भी कुछ ये आप कंसीडर करिए। तो सवाल यह है कि ये प्रक्रम कितने साल चलेगा? यही एक काम है सुप्रीम कोर्ट के पास।
तो ये न्यायोचित नहीं है, इसको जो है वो कहना कि ये जो है मेजोरिटी का डिसीजन जो है जस्टिफाइड नहीं है, ऐसा कहने का कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं किसी ना लेवल पे उस चीज़ को क्लोज करना पड़ेगा, समाप्त करना पड़ेगा। तो समाप्त कैसे होगा? मेजोरिटी के डिसीजन पे, जो संख्या बल में जो लोग ज़्यादा होंगे कहेंगे वही है। इसमें यही सब चीज़ें लिखी हुई है। अब पूरा अंग्रेजी पढ़िएगा तो निकलेगा इतना जितना हमने बता दिया। आर्टिकल 145 की बात कह रहा है कि मेजोरिटी कंसेंसस फ्लो फ्रॉम आर्टिकल इतना which state that no judgment, no judgment in such cases can be delivered except with the concurrence of a majority of the judges, but that judges are free to deliver dissenting, dissent मना करना, जजमेंट और ओपिनियन। ठीक है, आप अपना दे दीजिए, उसमें क्या दिक्कत है, आपको जो डिसेंट देना दे दीजिए, लेकिन डिसीजन जो अप्लाई होगा वो मेजोरिटी का ही होगा, अदरवाइज ये कभी भी खत्म ना होने वाली प्रक्रिया हो जाएगी। ठीक है, तो ये है द हिंदू न्यूज़ का सार सारांश जो हमने आपको बताया। और कहीं मत जाइएगा, आते हैं दो मिनट ब्रेक के बाद, फिर आगे का चैप्टर शुरू करते हैं। Thank you, thank you very much.